ओके गाइस, तो यहाँ पर आप देख सकते हो मैं अपने फ़ोन के स्क्रीन पर आ गया हूँ। तो चलिए आपको बताते हैं कि किस तरह से आपको फ़ोन पे के थ्रू loan लेना है। तो दोस्तों phonepe se loan लेने के लिए आपको क्या करना है, सबसे पहले आपको अपने फ़ोन पे एप्लीकेशन को ओपन करना है और फ़ोन पे को ओपन करने के बाद आपको क्या करना है, आपको यहाँ से नीचे आना है और यहाँ पर आप देख पाओगे नीचे आपको एक ऑप्शन मिलेगा बडी loan, ठीक है। यहाँ पर आप देख सकते हो, तो आपको बडी loan के थ्रू ही loan मिलेगा। तो आपको क्या करना है, आपको यहाँ पर बडी loan पर क्लिक करना है और जैसे आप इस पर क्लिक करोगे तो इसके बाद यहाँ पर आप देख पाओगे थोड़ा यहाँ पर लोडिंग लेगा और लोडिंग लेने के बाद यहाँ पर आप देख पाओगे आपके सामने बडी loan यहाँ पर ओपन हो चुका है। और यहाँ पर आप देख पाओगे नीचे यहाँ पर लिखा हुआ है apply and get loan approval instant, यानी कि आपको यहाँ पर loan के लिए इंस्टेंट अप्रूवल मिल जाएगा और आपको loan यहाँ पर मिल जाएगा। तो loan लेने के लिए आपको क्या करना है, यहाँ पर आप देख पाओगे नीचे यहाँ पर आपको ऑप्शन मिलता है मोबाइल नंबर का, loan अमाउंट का, पर्सनल ईमेल एड्रेस का। तो आपको नीचे जो तीन बॉक्स मिल रहा है आपको तीनों बॉक्स को यहाँ पर फिल कर देना है। सबसे ऊपर में आपको अपना मोबाइल नंबर डाल देना है और इसके बाद नीचे आप जितना भी अमाउंट का loan लेना चाहते हो आपको अपना loan का अमाउंट डालना है और इसके बाद सबसे नीचे आपको अपना कोई भी ईमेल आईडी यहाँ पे डाल देना है। तो चलिए मैं आपको एक एक करके तीनों प्रोसेस को कंप्लीट करके दिखाता हूँ। सबसे पहले मैं अपना फ़ोन नंबर यहाँ पे डाल देता हूँ। तो यहाँ पर आप देख सकते हो मैंने अपना मोबाइल नंबर यहाँ पे डाल दिया है और जैसे आप मोबाइल नंबर डाल दोगे तो आपके मोबाइल नंबर पर एक ओटीपी आएगा, ठीक है। ऊपर में आप देख सकते हो ओटीपी आ चुका है। तो यहाँ से आपको ओटीपी को copy कर लेना है और इसके बाद नीचे आपको ओटीपी को यहाँ पर डाल देना है। यहाँ पर आपको इस तरह से पेस्ट कर देना है और इसके बाद आपका ओटीपी यहाँ पर मैच हो जाएगा। और इसके बाद नीचे आपको ऑप्शन मिलेगा loan अमाउंट का, यानी कि आप जितने का भी loan लेना चाहते हो आपको अमाउंट यहाँ पर डालना है। तो चलिए मैं यहाँ पर आपको दिखा देता हूँ एक हज़ार डाल के, ठीक है। तो आपको जितने भी अमाउंट का loan चाहिए आपको अपना अमाउंट यहाँ पे डाल देना है। और इसके बाद सबसे नीचे आपको ऑप्शन मिलेगा पर्सनल ईमेल एड्रेस का, तो आपको अपना कोई भी ईमेल आईडी यहाँ पे डाल देना है। तो चलिए मैं अपना ईमेल आईडी डाल देता हूँ। तो यहाँ पर आप देख सकते हो मैंने यहाँ पर सारे ऑप्शन को फिल कर दिया है। तो इसी तरह से आपको सभी ऑप्शन को फिल कर देना है। और इसके बाद नीचे आपको ऑप्शन मिलेगा नेक्स्ट का, आपको नेक्स्ट पर क्लिक करना है। और इसके बाद यहाँ पर आप देख पाओगे कुछ इस तरह का इंटरफेस आपको देखने को मिलेगा। और यहाँ पर आप देख पाओगे ऊपर में लिखा हुआ है what type of loan, यानी कि आप किस तरह का loan लेना चाहते हो आपको यहाँ पर सेलेक्ट करना है। और नीचे आपको दो ऑप्शन मिलेगा, एक मिलेगा पर्सनल loan का और दूसरा मिलेगा बिजनेस loan का। तो आपको यहाँ से जिस भी प्रकार का loan चाहिए तो आपको सेलेक्ट कर लेना है। तो चलिए मैं यहाँ पर सेलेक्ट कर लेता हूँ पर्सनल loan. तो इस तरह से आपको सेलेक्ट कर लेना है। और इसके बाद यहाँ पर आप देख पाओगे कुछ इस तरह का न्यू इंटरफेस आपको देखने को मिलेगा। और यहाँ पर आप देख पाओगे ऊपर में लिखा हुआ है what is your employment type, यानी कि आप अभी क्या करते हो आपको यहाँ पर सेलेक्ट करना है। और नीचे आपको तीन ऑप्शन मिलेगा, एक मिलेगा सैलरी का, यानी कि अगर आप नौकरी करते हो, जॉब करते हो तो इससे आपको सैलरी मिलता है, तो आप इसको सेलेक्ट कर सकते हो।
इसके बाद नीचे आपको ऑप्शन मिलता है सेल्फ एम्प्लॉयड का, यानी कि आप अपना खुद का कोई बिजनेस करते हो तो आपको सेकंड में ये ऑप्शन मिलता है। और इसके बाद नीचे आपको ऑप्शन मिलता है स्टूडेंट का, तो अगर आप स्टूडेंट हो तो आपको स्टूडेंट को सिलेक्ट करना है। लेकिन मैं आपको सजेशन दूंगा कि आपको सेल्फ एम्प्लॉयड को सिलेक्ट करना है या फिर आपको जो सबसे पहले नंबर पे ऑप्शन मिलता है सैलरीड का, आपको इसी को सिलेक्ट करना है। इससे ज़्यादा चांस रहता है loan मिलने का। तो चलिए मैं यहाँ पर सेल्फ एम्प्लॉयड को सिलेक्ट कर लेता हूँ। तो इसी तरह से आपको सिलेक्ट कर लेना है। और इसके बाद यहाँ पर आप देख पाओगे फिर से आपको न्यू इंटरफेस देखने को मिलेगा। और यहाँ पर ऊपर में लिखा हुआ है what is your professional type, यानी कि आपका प्रोफेशन क्या है, आप क्या करते हो, आपको ये सिलेक्ट करना है। और नीचे आप देख पाओगे आपको बहुत सारा ऑप्शन मिल जाता है। आप यहाँ से स्मॉल बिजनेस ओनर सेलेक्ट कर सकते हो, हाउस हेल्प सेलेक्ट कर सकते हो। इसके बाद नीचे आपको बहुत सारा और भी ऑप्शन मिल जाता है। तो चलिए मैं यहाँ पर सेलेक्ट कर लेता हूँ स्मॉल बिजनेस ओनर। तो इस तरह से आपको सेलेक्ट कर लेना है। और इसके बाद नीचे आपको ऑप्शन मिलेगा do you have any business proof, क्या आपको मतलब कोई बिजनेस प्रूफ है, तो इसमें आपको कोई बिजनेस प्रूफ नहीं देना है, आपको जस्ट नो पर क्लिक करना है। और इसके बाद यहाँ पर आप देख पाओगे फिर से आपको न्यू इंटरफेस देखने को मिलेगा। और यहाँ पर आप देख पाओगे ऊपर में लिखा हुआ है इंटर योर पर्सनल डिटेल्स, यानी कि आपको अपना पर्सनल डिटेल्स यहाँ पे डालना है। जैसे कि आपको अपना डेट ऑफ बर्थ यहाँ पे डालना होगा, आपको अपना जेंडर यहाँ पे डालना होगा, आपको अपना हाईएस्ट क्वालिफिकेशन डालना होगा, इसके बाद आपको अपना पैन कार्ड नंबर डालना होगा और इसके बाद आपको अपना खुद का नाम यहाँ पर नीचे डालना होगा। इसके बाद आपको अगला प्रोसेस करना है। तो चलिए एक एक करके मैं अपना सारा डिटेल यहाँ पे डाल देता हूँ। तो इसी तरह से आपको अपना यहाँ पर पूरा डिटेल यहाँ पे फिल कर देना है। तो चलिए यहाँ पर मैं डाल देता हूँ। तो यहाँ पर आप देख पाओगे मैंने अपना डेट ऑफ बर्थ यहाँ पे डाल दिया है। तो इसी तरह से आपको अपना डेट ऑफ बर्थ यहाँ पे फिल कर देना है। और इसके बाद नीचे आपको ऑप्शन मिलेगा जेंडर का, तो आपको अपना जेंडर यहाँ पे सिलेक्ट कर लेना है। और इसके बाद नीचे आपको ऑप्शन मिलेगा हाईएस्ट क्वालिफिकेशन का, तो आपको अपना क्वालिफिकेशन यहाँ पर सिलेक्ट कर लेना है। आपका जो भी क्वालिफिकेशन है आपको यहाँ से सिलेक्ट कर लेना है। जैसे यहाँ पर आप देख सकते हो मैंने ग्रेजुएट सेलेक्ट कर लिया है। तो इसी तरह से आपको सेलेक्ट कर लेना है। और इसके बाद नीचे आपको अपना पैन कार्ड नंबर यहाँ पे डाल देना है। तो चलिए मैं अपना पैन कार्ड नंबर डाल देता हूँ। तो यहाँ पर आप देख सकते हो मैंने अपना पैन कार्ड नंबर भी यहाँ पे डाल दिया है। तो इसी तरह से आपको अपना पैन कार्ड नंबर यहाँ पे डाल देना है। और इसके बाद नीचे आपको ऑप्शन मिलेगा फर्स्ट नेम का, तो आपका जो भी फर्स्ट नेम है आपको अपना फर्स्ट नेम इस तरह से डालना है। और इसके बाद नीचे आपको अपना सेकंड लास्ट नेम यहाँ पे डाल देना है। तो यहाँ पर आप देख पाओगे मैंने यहाँ पर सभी बॉक्स को फिल कर दिया है। तो इसी तरह से आपको यहाँ पर सारा इन्फॉर्मेशन डाल देना है। और इसके बाद नीचे आपको ऑप्शन मिलेगा नेक्स्ट का, आपको नेक्स्ट पर क्लिक करना है। और जैसे आप नेक्स्ट पर क्लिक करोगे तो इसके बाद यहाँ पर आप देख पाओगे फिर से आपको न्यू इंटरफेस देखने को मिलेगा। और यहाँ पर आप देख पाओगे ऊपर में लिखा हुआ है इंटर कम्युनिकेशन एड्रेस, यानी कि आपको अपना एड्रेस यहाँ पे डालना होगा। जैसे आपको सबसे ऊपर में ऑप्शन मिलता है रेसिडेंट टाइप, यानी कि आपका रेसिडेंट क्या है। अगर आप सेल्फ ओनर्ड हो तो आपको सेल्फ ओनर सेलेक्ट करना है। अगर आपको नीचे वाला ऑप्शन सेलेक्ट करना है तो आप इसको भी सेलेक्ट कर सकते हो। अगर आप रेंट पे कहीं रहते हो तो आप रेंटेड को भी सेलेक्ट कर सकते हो। तो चलिए मैं यहाँ पर सेलेक्ट कर लेता हूँ सेल्फ ओन्ड। तो इसी तरह से आपको सेलेक्ट कर लेना है। और इसके बाद नीचे आपको ऑप्शन मिलेगा लिविंग ईयर, ठीक है, यानी कि आप कितने साल से उस एड्रेस पर रह रहे हो आपको ये सेलेक्ट करना है। तो चलिए मैं यहाँ पर सेलेक्ट कर लेता हूँ टू ईयर प्लस, ठीक है। तो आपको इसी को सेलेक्ट करना है, टू प्लस ईयर सेलेक्ट कर लेना है। और इसके बाद नीचे आपको ऑप्शन मिलेगा पिन कोड का, तो आपको अपने एरिया का पिन कोड यहाँ पे डाल देना है। तो चलिए मैं अपना पिन कोड यहाँ पे डाल देता हूँ और फिर आपको आगे का प्रोसेस बताता हूँ। तो यहाँ पर आप देख सकते हो मैंने अपना पिन कोड भी यहाँ पे डाल दिया है। तो इसी तरह से आपको तीनों ऑप्शन को यहाँ पर फिल कर देना है। और इसके बाद नीचे आपको ऑप्शन मिलेगा नेक्स्ट का, आपको नेक्स्ट पर क्लिक करना है। और जैसे आप नेक्स्ट पर क्लिक करोगे तो इसके बाद यहाँ पर आप देख पाओगे फिर से आपको न्यू इंटरफेस देखने को मिलेगा। और यहाँ पर आप देख पाओगे ऊपर में लिखा हुआ है इनकम एंड बैंक डिटेल्स, यानी कि आपको अपना इनकम डालना है और आपको अपना बैंक डिटेल यहाँ पे डालना है। और यहाँ पर आप देख पाओगे सबसे ऊपर में आपको ऑप्शन मिलता है मंथली इनकम का, तो आपका जो भी मंथली इनकम है आपको अपना मंथली इनकम यहाँ पे डाल देना है। तो चलिए मैं यहाँ पे डाल देता हूँ फिफ्टी के, ठीक है। तो आपको इसी तरह से आपका जितना भी है आपको अपना मंथली इनकम यहाँ पे डाल देना है। जैसे यहाँ पर मैंने पचास हज़ार डाल दिया है, तो इसी तरह से आप जो भी आप डालना चाहते हो आपको यहाँ पर डाल देना है। और इसके बाद नीचे आपको ऑप्शन मिलेगा सिलेक्ट your bank, तो आपको अपना बैंक यहाँ से सेलेक्ट कर लेना है। आपका अकाउंट जिस भी बैंक पर है आपको सेलेक्ट कर लेना है। जैसे यहाँ पर आप देख सकते हो मैंने State Bank of India select कर लिया है। तो इसी तरह से आपको अपना बैंक यहाँ पे सिलेक्ट कर लेना है। और इसके बाद यहाँ पर आप देख पाओगे नीचे आपको ऑप्शन मिलेगा are you interested in credit card, क्या आप क्रेडिट कार्ड में इंटरेस्टेड रखते हो। अगर आप इंटरेस्टेड रखते हो तो आपको येस टाइप करना है, अगर आप नहीं रखते हो तो आपको नो सेलेक्ट करना है। तो चलिए मैं यहाँ पे नो सेलेक्ट कर लेता हूँ। तो आपको यहाँ पर तीनों ऑप्शन को फिल कर देना है। और इसके बाद नीचे आपको ऑप्शन मिलेगा सबमिट का, आपको सबमिट पर क्लिक करना है। और जैसे आप सबमिट पर क्लिक करोगे तो इसके बाद यहाँ पर आप देख पाओगे थोड़ा यहाँ पर लोडिंग लेगा। यहाँ पर आप देख सकते हो प्रोसेसिंग यहाँ पे चल रहा है। तो इसी तरह से आपका भी थोड़ा यहाँ पर प्रोसेसिंग चलेगा। और लोडिंग लेने के बाद यहाँ पर आप देख पाओगे ऊपर में यहाँ पर लिखा हुआ आ चुका है एप्लीकेशन स्टेटस रिव्यू, और नीचे यहाँ पर लिखा हुआ है your loan application has been accepted, यानी कि आपने जो loan के लिए एप्लीकेशन सबमिट किया था वो आपका एप्लीकेशन अप्रूव हो चुका है, यानी कि अब आपको loan मिल जाएगा, ठीक है। और आपके व्हाट्सएप पर भी बडी loan के द्वारा आपको मैसेज मिल जाएगा। यहाँ पर आप देख सकते हो मैं अपने व्हाट्सएप को ओपन करता हूँ और यहाँ पर आप देख पाओगे मेरे व्हाट्सएप पर बडी loan के थ्रू यहाँ पर मैसेज आ चुका है और यहाँ पर सारा कुछ लिखा हुआ है, मेरा कितना का loan यहाँ पर अप्रूव हुआ है, मुझे कब तक loan मिलेगा, यहाँ पर सारा कुछ लिखा हुआ है। और दोस्तों अगर आपको loan चाहिए तो आपको यहाँ पर येस टाइप करना है, और अगर आपको loan को कैंसिल करना है, अगर आपको loan अभी नहीं चाहिए तो आपको यहाँ पर स्टॉप टाइप कर देना, ठीक है। इस तरह से आपको स्टॉप कर देना है। और जैसे आप स्टॉप करोगे तो इसके बाद आपका loan यहाँ पर कैंसिल हो जाएगा, आपको यहाँ पर loan नहीं मिलेगा, ठीक है। तो यहाँ पर मुझे अभी loan नहीं चाहिए तो मैंने यहाँ पर स्टॉप टाइप कर दिया है। तो इसी तरह से आपको टाइप कर देना है, और अगर आपको loan चाहिए तो आपको यहाँ पर येस टाइप कर देना है। तो दोस्तों यही प्रोसेस था इसी तरह से आप फ़ोन पे के थ्रू, इसी तरह से आप बड़ी लोन के थ्रू लोन ले सकते हो। मैंने आपको इस वीडियो में सारे चीज़ स्टेप बाय स्टेप बता दिया है कि किस तरह से आपको लोन लेना है, किस तरह से आपको लोन के लिए अप्लाई करना है। I hope आपको वीडियो पसंद आई होगी और अगर आपको वीडियो पसंद आई है, वीडियो इन्फॉर्मेटिव लगी है, वीडियो को लाइक जरूर कीजिएगा, चैनल पर न्यू आ चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लेना। तो आज के लिए बस इतना ही, फिर मिलते हैं एक नई वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।